माँ तेरे पसीने की हर एक बूंद को मैं मोती सा चमकाऊंगा, तू सपने बड़े देखना मैं करके दिखलाऊंगा। दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल M CLASSES पर। आज का ये वीडियो आप सभी की परीक्षा को नस्ते नाबूद करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो आपकी एग्जाम होने वाली है इकोनॉमिक्स की 2024 में, उसका मैं वायरल क्वेश्चन पेपर लेकर आप सभी के लिए आ चुका हूं। यदि बच्चों आपने इस क्वेश्चन पेपर को सोल्व कर लिया तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से 30 में से 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आराम से बना दोगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, यदि चैनल पहली बार आए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों आज का पहला क्वेश्चन, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, ऐसी वस्तुएं जिनका एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है कहलाती है। ऐसी वस्तुओं को कहेंगे हम स्थानापन्न वस्तुएं। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, मांग वक्र, क्या कह रहा है भाई, मांग वक्र की ढाल सामान्यतः होती है, ये हमेशा होगी बाएं से दाएं नीचे की, और ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, पूछ रहा है मांग का संकुचन तब होता है जब क्या होगा, कीमत बढ़ जाएगी और मांग घट जाएगी, ऑप्शन नंबर ए चला जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, राष्ट्रीय आय की गणना में निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया जाता है, तो इसमें किया जाएगा नई अंतिम वस्तुएं एवं सेवाओं को, ऑप्शन नंबर ए। अगला है जीएनपी का आपसे फॉर्मूला पूछ लिया गया है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मूल्य वृद्धि से गिफिन वस्तुओं की मांग क्या होगी भाई, बढ़ जाती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, आयताकार अतिपरवलयकार मांग वक्र निम्न में से क्या दिखाता है, ये हमेशा दिखाएगा इकाई मांग लोच, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है, तो ये हमेशा होती है भाई शून्य, ऑप्शन नंबर ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मांग की लोच कितने प्रकार की होती है, ये हमेशा चार प्रकार की भाई पाई जाती है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, तो इसमें आपका कौन सा कथन सत्य है भाई, बी को बी सी और डी आपका रॉन्ग है, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, सीमांत उपयोग प्रवृत्ति क्या है, फॉर्मूला बताइए भाई क्या होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन देखिएगा बच्चों ध्यान से, आपसे पूछ रहा है साम्य वह स्थिति है जिसमें गति की शुद्ध प्रवृत्ति न हो, यह कथन किनका है, यह कथन दिया था चैम्बरलिन ने, ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, व्यवस्था की जोखिम सहने के बदले में उद्यमी क्या प्राप्त करता है, तो ये करता है भाई लाभ प्राप्त, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किसने राष्ट्रीय आय का लेखांकन का पहला प्रयास किया था, तो इनका नाम था किन्स, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा।
अगला है, एकाधिकार का मांग वक्र कैसा होता है? इसका जो मांग वक्र होता है बच्चों, मांग वक्र वो होता है बेलोचदार। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आर्थिक वृद्धि की अवधारणा अर्थशास्त्र में किनके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? ये एडम स्मिथ के द्वारा प्रदर्शित की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पूंजीगत खाता किसके अंतरण से संबंधित है? ये आपका है पूंजीगत से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुल आय और कुल उपयोग उपभोग के अनुपात को क्या कहते हैं? तो इसके अनुपात को भाई हमेशा हम बोलते हैं औसत उपभोग प्रवृत्ति, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने सबसे पहले स्फीतिक अंतराल की अवधारणा प्रस्तुत की थी? तो उनका नाम है कीन्स, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, भुगतान संतुलन का घाटा किसके द्वारा ठीक किया जा सकता है? तो ये आएगा आपका आयात प्रतिस्थापन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किसी बाजार में एआर और एमआर होता है? तो ये होता है आपका पूर्ण प्रतियोगिता, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, निम्न में से कौन सही है? तो इनमें से आपका कोई सा भी ऑप्शन सही नहीं है बच्चों, इसलिए आपका डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है कि नरसिम्हन समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इनका जो संबंध है वो बैंकिंग सुधार से है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछ रहा है बैंकिंग लोकपाल योजना की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो ये आपकी हुई थी भैया 2000 में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक बाजार दशा में एक फर्म के संतुलन के लिए कौन सी शर्त पूर्ण होनी आवश्यक है? तो इसमें हो जाएगा आपका भाई, आपका जो बी ऑप्शन और आपका जो सी ऑप्शन है बच्चों, ये दोनों ही ऑप्शन इसमें बिल्कुल राइट आंसर चले जाएंगे, इसलिए डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, journal theory of employment interest and money नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसके जो लेखक है वो है J M Keynes, option number B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, कौन सा कथन सत्य है? तो याद रहे इसमें जो आपका सी ऑप्शन है बच्चों, M P C plus M P S बराबर इक्वल टू एक होगा, ये आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अन्य बातें समान रहे तो वस्तु की कीमत तथा पूर्ति की मात्रा में धनात्मक संबंध व्यक्त होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो पूर्ति फलन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति निम्न में से कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन आपका सत्य होगा बच्चों। इसमें थोड़ा सा बच्चों कन्फ्यूजन है, आप देख लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जब कुल उपयोग उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता क्या होगी, ये आपको बताना है। तो ये भी आप क्या हो जाएगी भाई, शून्य हो जाएगी। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले किसने माइक्रो शब्द का प्रयोग किया था? तो ये क्या था आपका रेगनर फ्रिश ने, ऑप्शन नंबर आपकी डी चली जाएगी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
किस अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र के आधार पर निर्णय लिया जाता है? तो ये पूंजीवादी, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, निम्नलिखित में से किसके अनुसार मुद्रा व धुरी है जिसके चारों ओर समस्त अर्थव्यवस्था चक्कर लगाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा मार्शल, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक समाजवादी अर्थव्यवस्था का मूल उद्देश्य होता है। तो इसका जो मूल उद्देश्य होता है अधिकतम लोक कल्याण होता है, ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निवेश गुण क्या होगा यदि सीमांत बचत प्रवृत्ति M P S zero point two हो? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका दो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्न में से कौन समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है? तो ये आपका सामाजिक स्वामित्व नहीं होगा भाई, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था का अध्ययन व्यष्टि अर्थशास्त्र एवं समष्टि अर्थशास्त्र में किस वर्ष विभाजित हुआ है? तो ये हुआ है आपका भाई उन्नीस सौ तिरानवे में। लेकिन बच्चों यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, ऐसा ऑप्शन में क्या है, मिसप्रिंट है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे। अगला क्वेश्चन है, जब किसी अर्थव्यवस्था का संबंध किसी दूसरे देश से हो तो उसे क्या कहा जाएगा? तो बताइए उस देश को क्या कहा जाए, उसे कहेंगे भाई खुली अर्थव्यवस्था, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संकुचित मुद्रा है? तो जो संकुचित मुद्रा है बच्चों वो आपका ही है M one, option number A हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है सट्टा के उद्देश्यों से मुद्रा की मांग किस प्रकार निर्भर करती है? तो मूल्य स्तर पर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, आपसे पूछ रहा है गुणन one upon one minus C में सी क्या है? तो सी क्या है भाई, सी आपका क्या है, उपभोग है, ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने एकाधिकार प्रतियोगिता की धारणा को दिया? तो इसमें आएगा चैम्बरलिन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो आपसे पूछ रहा है भुगतान संतुलन में असंतुलन का निम्न में से कौन आर्थिक कारण है? तो बताइए कौन आर्थिक कारण है? तो ये तीनों ही नहीं है भाई, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, पूछ रहा है दृश्य मदों के अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है? तो शामिल किया जाएगा भाई मशीन को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु किसी देश के भुगतान संतुलन में चालू खाते के क्रेडिट पक्ष में दर्ज की जाएगी? तो ये आपका हो जाएगा चाय निर्यात में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें जो गलत कथन है बच्चों वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी, देख लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है रोजगार गुणन सिद्धांत के जनक कौन थे? तो कौन थे भाई, ये आपके किन्स थे, ऑप्शन नंबर आपकी ए चली जाएगी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है उत्पत्ति हास नियम लागू होने के मुख्य कारण कौन सा था? तो इसका जो मुख्य कारण था आपका साधन की सीमितता और साधन का अपूर्ण स्थापन था, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु में मानवीय आवश्यकता की पूर्ति को क्षमता को कहते हैं इसकी, तो बताइए क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम उपयोगिता, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे? तो बताइए क्या होगा, इसमें आपका हो जाएगा हार्टल विदर्श, ऑप्शन नंबर ए चली जाएगी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? तो जो मुद्रा का कार्य वो है आपका मूल्य संचय, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है मुद्रा के स्थितिक एवं गत्यात्मक कार्यों का विभाजन किसने किया? तो जो कार्य का विभाजन किया वो क्या? पॉल एजिंग ने। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पूछ रहा है दीर्घकालीन उत्पादन फलन का संबंध निम्न में से किससे है? तो ये संबंध है आपका उत्पत्ति वृद्धि निगम नियम से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उत्पादन का सक्रिय साधन क्या है? तो इसका है आपका श्रम, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है सा गुणन होता है, सा गुणन भाई क्या होता है? तो ये आपका one upon C R R होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन स्थिर लागत नहीं है? तो स्थिर जो लागत नहीं वो आप कच्चे माल की लागत नहीं है, ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जब औसत लागत घट रही हो तो सीमांत लागत और औसत लागत की तुलना में क्या होती है? तो इसमें होगा आपका जो एम सी है वो लेस देन हो जाएगी एस सी के, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है भारतीय रिजर्व बैंक है, तो बताइए क्या है? ये आपका केंद्रीय बैंक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मुद्रा पूर्ति का नियमन कौन करता है? तो इसका जो नियमन करता है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, आर बी आई बच्चों करता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन वस्तु का कर नहीं है? वस्तु का कर जो नहीं वो आपका आय कर है, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बचत और आय के संबंध को क्या कहते हैं? तो बचत और आय के संबंध को हम उपभोग फलन कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कॉफी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग, चाय की मांग पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बढ़ती है। अगला क्वेश्चन है बच्चों ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछ रहा है अक्षों के केंद्र से निकलने वाली पूर्ति रेखा की लोच होती है, तो ये आपकी शून्य के बराबर होती है। बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, पूछ रहा है स्थिर मूल्य पर आकलित आकलित सकल राष्ट्रीय उत्पाद क्या है? तो ये आपको हो जाएगा वास्तविक जीडीपी, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन क्या है ध्यान दीजिएगा, भारत में बैंकिंग क्षेत्र सुधार किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो ये आपका प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है बजट की अवधि क्या होती है? बजट की अवधि होती है भाई वार्षिक, क्योंकि हर वर्ष क्या है बजट पेश किया जाता है। अगला क्वेश्चन है भुगतान संतुलन की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? तो ये आपकी जो तीनों विशेषताएं पाई जाएगी, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, एक खुली अर्थव्यवस्था में सामूहिक मांग का संगठन कौन है? तो इसका जो संगठन है वो आपका ऑप्शन नंबर भाई डी हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, आपसे पूछ रहा है महामंदी किस वर्ष आई थी? तो ये आई थी भाई हमारी उन्नीस सौ उनतीस को, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? तो जो अप्रत्यक्ष कर है वो है बिक्री कर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन प्राथमिक घाटे की सही माप है? तो ये आपका है राजकोष घाटा और राजस्व घाटा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तरलता पासे में ब्याज की दर का क्या मान रखता है? तो जो मान रखता है वो आपका होता है न्यूनतम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, उदासीनता वक्र की क्या ढाल होती है? तो इसकी ढाल होती है भाई ऋणात्मक, ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बाजार में मूल्य कम और उत्पादन अधिक होता है? तो ये होता है आपका पूर्ण प्रतियोगिता में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम के प्रतिपादक कौन थे? तो इसके प्रतिपादक थे गोसन, ऑप्शन नंबर ए चली जाएगी। अगला क्वेश्चन है, जब सीमांत उपयोगिता नियम को कहा जाता है तो इसको कहेंगे हम प्रतिस्थापन का नियम, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्पादन विधि द्वारा घरेलू उत्पाद की गणना में किसे जोड़ा जाता है? तो ये होगा वर्धित मूल्य को, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, economic consequences of the species पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है भाई किन्स, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति M P C zero point two हो तो सीमांत बचत प्रवृत्ति क्या होगी? तो ये आपकी हो जाएगी zero point two, option number B. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है? तो ये आपका संपत्ति का स्टॉक है भाई, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन समष्टि अर्थशास्त्र के अध्ययन का विषय है? तो ये है आपका उपभोग का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? तो इस ये कहा था भाई एडम स्मिथ ने, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? तो जो उत्पत्ति का साधन नहीं वो आपका है श्रम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चार क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था मॉडल के चक्रीय प्रवाह में संतुलन के लिए शर्त निम्नलिखित में से कौन सी है? तो जो शर्त है आपकी वो है आपकी ऑप्शन नंबर सी। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है, तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से कौन सी सेवा सम्मिलित है जो तृतीय क्षेत्र में भाई आती है? तो यह है आपका संचार, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीमांत अवसर लागत निम्न में से कौन है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन, उस वक्र का नाम बताइए जो आर्थिक समस्या दर्शाता है। तो वो है आपका उत्पादन संभावना वक्र। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो बच्चों इसमें क्या है कन्फ्यूजन, थोड़ा आप ध्यान से देख लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किसी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष के अंतर्गत उत्पादित अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं के बाजार मूल्य को कहते हैं, तो इसको कहेंगे हम कुल घरेलू उत्पाद, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, पूछ रहा है ई एस बराबर जीरो का अर्थ है कि पूर्ति की लोच, पूर्ति की लोच क्या है, पूर्णतः लोचदार है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अवस्फीतिक अंतराल माप बताता है, तो ये बताएगा तीनों की नहीं बताएगा भाई, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, अतिरिक्त मांग होने के निम्नलिखित में से कौन से कारण हैं? तो ये आपके हो जाएंगे भाई जो आपका ए ऑप्शन, सार्वजनिक व्यय में वृद्धि और मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समरूप उत्पाद विशेषता है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस बाजार में फर्म का मांग वक्र पूर्ण लोचदार होता है? तो ये होता है पूर्ण प्रतियोगिता में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य कोषीय उपाय के अंतर्गत न्यून मांग को सही करने हेतु नहीं, नहीं किया जाता है? तो इसमें आपका सार्वजनिक व्यय हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण प्रतियोगिता में किसी वस्तु का मूल्य निर्धारित होता है? तो ये होता है मांग व पूर्ति द्वारा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में एक रुपये का नोट कौन जारी करता है? तो याद रहे यह हमारा भारत सरकार का वित्तीय मंत्रालय जारी करता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फाइनल बच्चों क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर हंड्रेड पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्व प्राप्ति नहीं है? तो ये हो जाएगा विदेशी अनुदान, ऑप्शन नंबर बी। तो बच्चों ये थे आपके सौ मोस्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इन्हीं में से आपको अपने तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका एग्जाम जब होगा तो हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको उसके आंसर की प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो मिलते हैं और एक बेहतर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।